नमस्ते बच्चों, आज हम Hindi विषय का अध्ययन करेंगे। आज हम एक नई कहानी पढ़ेंगे। पाठ क्रमांक नौ, बातूनी कछुआ। पाठ क्रमांक नौ, बातूनी कछुआ। बातूनी इस शब्द का अर्थ होता है बहुत बात करने वाला। बातूनी शब्द का अर्थ होता है बहुत बात करने वाला, जो जरूरत से ज्यादा बातें ही करता है उसे बातूनी कहते हैं। बातूनी कछुआ। आपने कछुआ देखा ही होगा। ये देखो, ये कछुआ का चित्र, कछुआ इस तरह होता है। अभी हम पाठ पढ़ते हैं। चंपक वन में, चंपक वन में भीम सरोवर नाम का एक बहुत बड़ा तालाब था। उसमें बहुत सी मछलियां थी। एक सरोवर था, उस सरोवर का नाम क्या था? भीम सरोवर। क्या था? भीम सरोवर नाम का एक बहुत बड़ा तालाब था। कौन से वन में? चंपक वन में। कौन से वन में? चंपक वन में भीम सरोवर नाम का एक बहुत बड़ा तालाब था। उसमें बहुत सी मछलियां थी। देखो इस चित्र में दिखाई दे रहे ना, एक तालाब है, उसमें बहुत सारी मछलियां है। उस सरोवर का नाम क्या है? भीम सरोवर। और वह कौन से वन में है? चंपक वन में। चंपक वन में भीम सरोवर नाम का एक बड़ा सा तालाब था। उसमें बहुत सी मछलियां थी। उसमें बगुले और हंस भी आते थे। बगुले और हंस भी आते थे। देखो इस चित्र में दिखाई दे रहा है, हंस भी है उसमें। तालाब में रहने वाले किन्नू कछुए और दो हंसों में बहुत दोस्ती थी। अभी देखो इस तालाब में रहने वाले किन्नू कछुए और दो हंसों में बहुत सी दोस्ती थी। वह एक दूसरे के अच्छे मित्र थे। दिन भर तीनों तरह तरह की बातें किया करते थे। इस चित्र में देखो वो तीनों बातें कर रहे, उनमें बहुत अच्छी दोस्ती थी, एक दूसरे के वह अच्छे मित्र थे। किन्नू बहुत बातूनी था। किन्नू कछुआ, यह किन्नू कछुआ क्या था? बहुत बातूनी था, मतलब बहुत बात करता था, वह ज्यादा बातें ही करता था। वह एक मिनट भी चुप नहीं रहता था। वह एक मिनट भी चुप नहीं रह पाता था। वो हमेशा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ विषय पर बातें करता था। तीनों मित्र बड़े मजे से रह रहे थे। अभी देखो यह तीनों मित्र बड़े मजे से यहाँ पर रहते थे। उनमें अच्छी तरह दोस्ती थी, पक्की दोस्ती थी।
एक बार लगातार तीन वर्ष तक वर्षा नहीं हुई। आसपास के सब ताल तलैया सूख गए। अभी देखो, एक बार क्या हुआ, लगातार तीन वर्ष तक, लगातार तीन साल तक कोई वर्षा नहीं, कोई भी बारिश नहीं हुई। तो उस वजह से, बारिश ना होने के वजह से आसपास के जितने भी ताल तलैया ताल तलैया मतलब बड़े छोटे तालाब, जितने भी तालाब थे वह सूख गए। इस चित्र में देखो, और पानी सूख गया है और सारा पानी देखो, इतना इतना सा छोटे मात्रा में पानी बचा है। देखो मछली कैसे तड़प रही है, कछुए की हालत, किन्नू कछुए की हालत तो उसके बहुत बुरी है, मछलियों की हालत भी बहुत बुरी है। तो भीम सरोवर भी सूखने लगा। ये देखो, भीम सरोवर ये भी सूखने लगा। अंत में वह केवल कीचड़ भर रहा, रह गया। अभी देखो अंत में क्या हुआ, वहां पर सिर्फ कीचड़ मतलब पानी और मिट्टी का चिपचिपा मिश्रण, उसे कीचड़ कहते हैं, आ, वही बच गया। हंसों ने तालाब छोड़कर कहीं और जाने का निश्चय कर लिया। अभी देखो हंसों ने तो निश्चय कर लिया कि हम यह तालाब छोड़कर कहीं और जाएंगे। तो अभी आगे क्या हुआ होगा हम अगले वीडियो में देखते हैं। धन्यवाद।